कर दोस्तों लोकल इन्फो बाइट एस में मैं आप लोगों का स्वागत करता हूं तो यह कच्छी दरगा विद्धुपूर और मैं पहले भी कहा था कि विदिन फ्यूरेज यह वाटर लेवल काफी हाई हो जाएगा देखे तो यह रास्ता बंद हो गया है और इस तरीके से बै है और फिर आम लोगों की भी जिन्दगी यहीं पर थम जाती है यहीं से वह नौस जाता है वाटर लेवल पूरा है अभी पटना में पूरी तरीके से पानी नहीं हुआ लेकिन फिर भी और यहां पर कच्छी दरगा विद्धुपूर का एक्सा डोश के बल सिक्स लेन ब्री से यह जो है कि इसका काम तेजिस चला जो कि रागोपूर तक कनेक्ट किया जाएगा और इस तरीकी से जो तरको का बड़ी-बड़ी मसीनों का उस तरफ रागोपूर साइड ले जाया जाता है उससे बचने के लिए इस रोट की कनेक्टिविटी जो रागोपूर तक का कंस् बढ़र भाएन कि अधी बहुत देख सकते हैं इस तरीका से जितनी भी ट्रक लगे हैं यह सब त्रक लोड हो रहा है यह भी बैक होगा फिर उसके बाद तीन और लगावा है और इस तरीके से फ्प्विदर भी आ रहा है यह भी हाईडरो लीक हो जो भी हो तो इस तरीके से देखें लोड हो रहा है यहां पर बैराज पर जा रहा है और आगे बढ़ाया जागा फिर आगोपूर साइट काम होगा तो यहीं दिक्का था था बारिश के दिनों में चार मेना पांच मेना का तो चलिए अब मेन वर्क जो है वह देखाता हूं यह ब्रीज जो कि लगभग 9. 9.76 km और यहां पर चलता रहेगा तो यहां तक शिक्स लेन है उसके बाद फिर थिरी लेन थिरी लेन अलग हो जाता है आगे में चली देखाता हूं तो यहां से आपको दो फर्मा दिख रहा होगा तो दो तरीके से यह बढ़ जाता है एक सी मतलब यहां से बहुत सारी कनेक् चले जाएंगे और जो बिद्दुपुर से आड़ होंगे तो इनको उतरने के लिए आगे है चली देखाता हूं तो यहां आपको और दो भागों में दिख रहा होगा च्री लेन इस साइट तो शिक्स देन का ब्रीज है सामने एक देख रहे हैं यह वाला यह जो पतना साइ यह घुमते देखें दूर से दिख रहा होगा आपको देखें वहां से एक सेथ दिखता होगा देखें इस तरफ डबलु एमेंएं भी गिरावा है और बहुत तेजी से काम चल रहा है ऐसे होते हैं अप फिर पटना के और इस तरफ चले जाएंगे तो आगे यह सब जो की आगे इसालि से याएंगए तो अइसे से और इस तरफ से सकते है और फिर आगे ऑगे जागे गूं तो काफी नहीं और बड़ाजा निया है से बिछआए और कि आप जो आपके सामने है तो चलिए अब आगे चलता हूं और आगे का जो वर्क है वो दिखाता हूं मैं आप लोगों को जो तीन चार रेम आगे जो डाउन होगा अब होगा उसका वर्क दिखाता हूं यह वाला भाग बचावाथ से पहले अप्डेट देने आथा तो इसे भी जॉइंट कर लिया गया देख रहा है तो यह पूरा नया हुआ है यह वाला फर्मा चलिए अब आगे देखता हूं कुछ बाकी कि यह सब जगह हो पर भी स्वाइल फिलिंग की जा रही है तो साथ हो सकते यह जगह कुछ बना है जाए फ्यूचर में आपकी यह रेले ला के लिए हो के लियर निस सबस्तर लिए एक हो सकता है क्योंकि जाने नहीं कि मैं कुछ बता सकता हूं श्रफ पटना है श्रफ मुकाम हवा हअ और यह उपर रस्ट्र जो काफी दिनों से कंपलीट है बस एक there यह बागी था यह वाला बागी था एक सेक्षन तो यह पूरा कंप्लीट हो चुका है देखिए आप तो चलिए आगे अब मेन वर्क हो रहा होगा वह भी मैं देखाता हूं तो चलिए आपके सेग्मेंट सभी पर लॉंच किया हूँ जो ढालने के प्रक्रिया है वह बागी रै है यह पतना सहर से जो गारी आएंगी मतलब इस साइक पतना सहर है पुरा तो पतना सहर से जिरो मैल साइट से जो गारी आएंगी जिनको बिद्धूपूर साइट जाना होगा तो यह कलवड़ वाला जो देख रहे है बीच में रास्त तक यह भरा करके और एक रोड बन यानि जो गारियां बिदूपुर साइट से आएंगी तो जिनको पटना जाना होगा तो वह ऐसे हो करके और चले जाएंगे ठीक उसी तरीके से यहां पर भी देखिए बहुत सारा अंडर पास वगरा बन रहा है तो उसका तो डिजैन नहीं बता सकता लेकिन उसी तरीके से एक क्यायर से नीचे-टान आएगा तो बनाए हैं अदिश्थ बिढ़ने एक सब्सक्राइब कर हाका जांए की विपती दी जाएगी पर आप जैसी भी देख रहें तो यह पतना साइट से पतना सहर से आने वाले गाड्ययों के लिए हाँ पर सुलिंग का काम हो रहा और जो बिद्धूपूर साइट से रॉन होते वह आएंगे तो बक्तियार पूर्पूर पूर जाएंगे लेकिन So कि यहांपर रखने काम थे वो फूरा कर लिया गया है और इस तरफ से करें गड़ा रखा किया है लुहें आप है तुछ सर्फ मालय को तरीकों इस तरीके से देखिए हैं कि कई जगहों पर इसमें भी कलवाट बड़ी गाडियों चोटी मुठी घारियों के लिए और आम अदमियों के लिए फीर सी तरीकरी से यह तो इस तरीके से कई सारी इसमें डिजाइने हैं जो बड़ाई खुबसूरत इंटर्चेंज और लाजवाब होगा और सामने दूर से दिख रहा है देखिया तो यहीं बिहार की खुबसूरती है जो दिरे दिरे नजर आ रही है हमारे जरीए कुछ यूटूबर के जरीए उसे पूरा कर लिया जाएगा और ने चाहिए जो ज्यूटं यहां बालु आप देख भड़ावा और ऐसे ऊथेगी और उठकरके साइध हो ऐसे यहीं से यह से फिर टिए जो स्वाइल शुट होता है क्से बहरीत तो यहीं से भी. कभू यह होता है. क्या होताय तो मैं टाम टू टाम अपडेट दूँंगा दिखाऊँगा तो तीन रेम देखा दिया यह पेटार रॉद कातर हो जिसाए कि जो बक्तियारपुर साइड वाला रैम्प होगा उसे कहीं पर से एक कलवट बना करके और गाडियों को ऐसा मोड़ा जाएगा कि अभी तक इस्ट्रक्शन में कहीं दीख नहीं रहा स्वाल फिलिंग होता वा क्योंकि इस तरीके का हमें नहीं लगता है कि यहां पर क जाएगा और दिदार पटना से यानि अनिसाबाद से कहीं से लेकर के दिदार गल तक एक फोर लेन या सिक्स लेन का ब्रीज बनेगा फ्यूचर में क्योंकि रोड रोड पे गाड़ियों का दवा बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा और हो सकता है कि इसे सिक्सलें किया जाए अजुदे देए मेरे साथ कंटिनू इस तरह का अपडेट पाने के लिए वीडियो देखने के लिए थैंक्स